Hello friends, welcome to my channel Swati Arya. आज मैं आपके साथ गुलाब जामुन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। कुछ टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ मैं शेयर करूँगी, जिससे गुलाब जामुन आपके बहुत अच्छे बनेंगे। दोस्तों, मैं कई सालों से बना रही हूँ गुलाब जामुन और गुलाब जामुन बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये बहुत जल्दी बन जाता है और बच्चे से लेके बड़े तक सभी को बहुत अच्छी लगती है। बनाना तो इसको बहुत ही आसान है। तो देखिए कितने बढ़िया बने हैं गुलाब जामुन दोस्तों, कितना प्यारा कलर आया है इसका। तो दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और देखिए कितने सॉफ्ट बने गुलाब जामुन। तो दोस्तों diwali आने वाली है और सबसे जो पहले बनाती हूँ मिठाई वो मैं बनाती हूँ गुलाब जामुन, क्योंकि ये बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत अच्छी लगती है। और टिप्स और ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ आपके साथ में। तो सबसे पहले जो टिप्स है दोस्तों वो है मावे को लेकर कि हम गुलाब जामुन के लिए मावा कैसा लें। तो दोस्तों आपको लेना है मावा बिल्कुल चिकना वाला, आप देख रहे हैं इसमें कोई दाना नहीं है इसके अंदर, बिल्कुल चिकना मावा है ये। तो ऐसे मावे की जो गुलाब जामुन है वो बहुत अच्छी बनती है। देखिए आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल ये आटे की फॉर्म में है, तो ये बिल्कुल एकदम बारीक मावा है, आप देख रहे होंगे वीडियो में। बस इसको किसी बड़ी सी परात में हम ले लेंगे और इसको है ना हाथों पर अच्छे से मसल लेंगे। दोस्तों यदि आपका मावा रखा है फ्रिज के अंदर तो उसे एक घंटे पहले फ्रिज से बाहर ज़रूर निकाल दें और उसके बाद इसको बड़ी सी परात में ले लें और हथेली की सहायता से इसको अच्छे से मसल लेंगे। पाँच से सात मिनट तक अच्छे से मसलना है। और देखिए कितना बढ़िया मावा है दोस्तों, इसमें कोई दाना नहीं है। तो आपको दानेदार मावे का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, बिल्कुल चिकना मावा लेना है, जैसा आप देख पा रहे होंगे वीडियो में दोस्तों। ये देखिए कितना बढ़िया मावा है दोस्तों। ऐसे मावे की गुलाब जामुन बहुत अच्छी बनती है और मैंने इसको बहुत ही आराम से हथेली की सहायता से पाँच से सात मिनट तक मसला दोस्तों। देखिए ऐसा मावा है ये वाला, आप देख लीजिए अच्छे से वीडियो में। तो दोस्तों ये प्रोसेस करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आपका जो बेस है वो अच्छा बनेगा तो आपकी आगे की प्रोसेस है वो भी बहुत अच्छी बनेगी। तो ये देखिए दोस्तों मैं इसको अच्छे से मसल रही हूँ, बहुत ही अच्छा मावा है। मैं दोस्तों हमेशा गुलाब जामुन के लिए मावा बाज़ार से ही ख़रीदती हूँ क्योंकि घर पर जो बनाते हैं ना मावा, वो मावा का जो टेक्सचर थोड़ा सा दानेदार हो जाता है और उस मावे से ना मैं आ, मतलब गुजिया है, बर्फ़ी है या फिर कलाकंद है वो बनाती हूँ। पर जब भी बनाती हूँ गुलाब जामुन तो मैं बाज़ार से ही मावा लेकर आती हूँ। ये देखिए दो तीन टाइप का मावा होता है दोस्तों, जैसे चिकना वाला, दानेदार वाला मावा। तो चिकना वाला मावा का ही इस्तेमाल आपको करना है। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों मैदा, तो डालेंगे मैदा और मैदा करके इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे मैदा और इसको हम अच्छे से मसल लेंगे और जितनी ज़रूरत होगी दोस्तों उतना ही हम इसमें डालेंगे। मैंने यहाँ पर देखिए अप्रोक्स दोस्तों 300 ग्राम के करीब डाला यहाँ पर मैंने मैदा और इसको अच्छे से मसल रही हूँ मैं हाथों की सहायता से।
तो यहाँ पर आप डालें थोड़ा थोड़ा करके मैदा इसमें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। ध्यान रखिए दोस्तों, मैं आपके साथ बार बार सेंटेंस इसलिए रिपीट करती हूँ ताकि कोई गलती ना हो। और थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे इसमें मैदा हम और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक साथ मैदा आप मत डालिएगा इसके अंदर। और जब तक डालना, जब तक कि अच्छे से ये चिपक ना जाए मैदे के अंदर और आपको लगता है कि इसमें अब नीड नहीं है मैदे की। और देखिए अब परात में जो था वो भी चिपक गया है, हाथों में भी नहीं चिपक रहा। तो इन द सेंस इतना इनफ है मैदा इसके लिए। और इसमें हम डालेंगे बिल्कुल दो पिंच, बिल्कुल थोड़ा सा मैंने डाला है यहाँ पर मीठा सोडा। बिल्कुल हल्का सा डालना है दोस्तों, आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम मीठा सोडा और इसको अच्छे से मसल लेंगे हम। दोस्तों, आप बिना मीठा सोडा के भी बना सकते हैं गुलाब जामुन। मैंने ये रेसिपी आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी है कि हम बिना सोडा के भी हम बना सकते हैं गुलाब जामुन। यदि आपने इसमें डाला है कम मैदा, यदि आपने इसमें मैदा कम डाला है तो आप बिना सोडा के भी गुलाब जामुन बना सकते हैं। यदि आपके मावे में थोड़ा ज़्यादा डल गया है मैदा तो आप थोड़ा सा दो पिंच डाल दें इसमें सोडा। बहुत ही अच्छे गुलाब जामुन बनेंगे दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से ना मसल लिया है। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से इसको मसल लिया है दोस्तों। अब हम यहाँ पर बनाएँगे इसकी चाशनी। तो मैंने यहाँ पर दो कप ली हुई है चाश, शक्कर ली दोस्तों। और मैंने यहाँ पर देखिए दो, एक कप डाला, ये दो कप डाल रही हूँ और दो ढाई कप डाला मैंने यहाँ पर पानी। इसकी चाशनी थोड़ी सी पतली ही अच्छी लगती है दोस्तों, क्योंकि चाशनी रखे रखे थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है। तो मैंने यहाँ पर ढाई कप डाल दिया पानी। अब मैं इसको ऑन कर दूँगी और बिल्कुल चिपचिपी चाशनी बनाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी इसको नहीं रखना है दोस्तों। मैंने तो इसको बहुत ही हल्की सी चिपचिपी रखी थी चाशनी को। ये देखिए चाश शक्कर अच्छे से मेल्ट हो रही है। और अब इसमें हम डालेंगे दो इलायची और थोड़ा सा आप डाल सकते हो दोस्तों केसर, मेरे पास केसर अभी अवेलेबल नहीं था। और दो मैंने यहाँ पर डाल दी इलायची। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बहुत ही अच्छा कलर आएगा इसका। ये देखिए मैं यहाँ पर दो डाल रही हूँ इलायची। इसको अच्छे से उबाल लेंगे एक से दो बार और गैस को बंद कर देंगे। ये हमारी चाशनी बनकर तैयार हो गई दोस्तों। और ये देखिए कितना बढ़िया हमारा जो है मावा अच्छे से रेस्ट भी हो गया है एक मिनट पाँच मिनट तक। और अब इसकी बनाएँगे हम गुलाब जामुन। तो पहले मा थोड़ा सा ले ले मावा और इसको चपटा करेंगे और गोल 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 घुमाएँगे। इसमें देखिए कोई भी क्रैक्स नहीं आना चाहिए। आप देख रहे होंगे इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं है। यदि आपको लगता है कि इसमें क्रैक्स आ रहे हैं या आपकी गुलाब जामुन अच्छी नहीं बन रही है तो इसमें थोड़ा सा आप मैदा ऐड कर दें, फिर इसको अच्छे से नीट करें, फिर आप बनाइएगा दोस्तों। तो मैं यहाँ पर ऐसे बना रही हूँ गोल गोल करके।
तो ऐसा हम गोल गोल घुमा कर ऐसे बना लेंगे गुलाब जामुन। ये देखिए, पहले इसको चपटा करेंगे, फिर इसको अच्छे से गोल गोल घुमाएँगे। बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आए थे गुलाब जामुन में। और ऐसे बना लेंगे दोस्तों। तो मैं यहाँ पर थोड़े से आठ दस पहले बनाकर रख रही हूँ। और क्योंकि हम उसको चेक करेंगे कि कहीं हमारे गुलाब जामुन फट तो नहीं रहे हैं। और दोस्तों आपको ना इसको कैसी कढ़ाई में फ्राई करना चाहिए तो आपको इसको ना मोटे दाल की कढ़ाई में फ्राई करना चाहिए। देखिए, मैंने यहाँ पर अच्छी सी भारी सी कढ़ाई ले ली है और राउंड शेप की कढ़ाई होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि जो राउंड शेप की कढ़ाई होगी ना, उसमें अच्छे से गुलाब जामुन फ्राई हो जाएँगे। आपको मतलब ऐसे फ्लैट वाला या पैन में फ्राई नहीं करना है। ऐसी कढ़ाई आप देख रहे हैं वीडियो में, आपको ऐसी कढ़ाई देखिए हर घर में होती, इसी में ही आपको फ्राई करना है। और मैंने इसमें डाल दिया है दोस्तों घी, और घी का जो टेम्परेचर दोस्तों बहुत ही कम रखना है, बहुत तेज़ नहीं रखना है, वरना गुलाब जामुन फट सकती है। तो बिल्कुल मैंने यहाँ पर इसको लो फ्लेम पर पका रही हूँ घी को, और चाशनी बन गई दोस्तों हमारी। चाशनी को किसी बाउल में निकाल लेंगे हम। और ये देखिए चाशनी हमारी रेडी हो गई है। और अब इसमें एक डालकर देखेंगे हम कि कहीं हमारे गुलाब जामुन फट नहीं रही है और टेम्परेचर कैसा है घी का। तो मैं यहाँ पर एक डाला है और देखिए कितने अच्छे से गुलाब जामुन ऊपर आ गई है और कलर भी अच्छा आ गया है। तो बहुत ही परफेक्ट जो है इसका बनी है हमारी गुलाब जामुन। यदि आपको लगता है दोस्तों ये फट गया तो इसमें आप डालें थोड़ा सा मैदा डाल दें, उसको अच्छे से मसल लें, फिर इसको बनाएं आप गुलाब जामुन। तो ये देखिए लो टू मीडियम फ्लेम पर मेरे को ने इसको अच्छे से मैंने फ्राई किया था और इसको आप डाल देंगे चाशनी में। देखिए और चाशनी हमारी ठंडी दोस्तों, एक चीज़ गर्म होना चाहिए। तो हमारी जो गुलाब जामुन गर्म गर्म है, चाशनी ठंडी हो गई है, इसमें हम डाल रहे हैं, तुरंत ही ऑब्जर्व कर लेगी। और ये दोस्तों जब भी आप डालें ना गुलाब जामुन तो उसको घी को चलाए तो ये अपने आप पलट जाएगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमने इसमें डालते जा रहे हैं और कहीं ना हल्का सा देखिए लग जाता है ये कढ़ाई में तो चिपक जाती है। तो आप डालते जाए और तुरंत घी को चलाते जाए, तो घी को चलाएंगे तो गुलाब जामुन अपने आप चलेगी दोस्तों। ये देख पा रहे हैं ऐसे मैं घी को चला रही हूँ और गुलाब जामुन कितनी अच्छी आ गई दोस्तों। थोड़ा सा लाइट कलर या डार्क कलर आपकी पसंद के अनुसार आप कर सकते हैं। और देखिए मैं आप बना ली दोस्तों गुलाब जामुन। यदि आपको दोस्तों आज का मेरा वीडियो और टिप्स और ट्रिक्स अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करना, फॉलो करना बिल्कुल ना भूलना। तो दोस्तों छोटे टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ मैंने शेयर करी है। और यदि आपको लगता है कि घी गर्म ज़्यादा हो गया तो उसे गैस को बंद कर दे, फिर इसको ऑन करें, फिर इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर फिर अच्छे से फ्राई करें, लो टू मीडियम फ्लेम पर गुलाब जामुन को उलटते पुलटते जैसे मैंने बताया, और पंद्रह मिनट तक इसको ऐसे रहने दे। उसके बाद देखिए कितने अच्छे से जूसी हो गई गुलाब जामुन, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने दोस्तों। और दोस्तों कुछ भी आपको पूछना है तो प्लीज़ बताइए कमेंट में, और लाइक शेयर करना। Thanks for watching, bye bye.